एक बेजोड खिलोना है बोटल साइफन और इसमें ऐसे लगेगा कि हमने कोई जादू किया है पानी को नीचे से उपर की तरफ खींच कर इसको बनाने के लिए चाहिए एक बोटल पुरानी कुछ स्ट्रॉज जो मुड़ सकें कैची, गोन और टेप पहले दो छेद करिए बोटल में नीचे की तरफ और उपर की तरफ छोटे छोटे छेद, नीचे वाले छेद में जो पैंदे में है उसमें एक स्ट्रॉज घुसा दीजे, स्ट्रॉज का एक छोर अंदर जब चला जाए तो स्ट्रॉज को मोड़ कर ऐसे स्टेप से चिपका दे साइफन कंजर्वेशन अफ एनरजी के सिध्धान पर चलता है जिससे टंकी में से पानी वैसे तो ऊपर से नीचे जाता है पर बीच में बिना पंप के वो पानी टंकी से भी ऊपर चला जाता है और जैसे कि हम देखेंगे हमारे केस में हमारी टंकी है एक गलास में लाल पान हुआ और वो ग्लास का पानी बोतल में चला जाता है जबकि बोतल उससे उपर है अब दूसरी स्ट्राव लीजिए और बोतल के धकन में जो छेध है उसमें लगा दीजिए बोतल में जो दोनों छेध है उनको गोन से बिलकुल सील कर दीजिए और हमारा साइफन यानि जादू कोई फाउंटेन विलकुल तयार है इस बोतल में थोड़ा पानी भरिये लगबग आधी बोतल या एक चौथाई बोतल धकन बंद करिये और एक ग्लास में लाल पानी ले लीजिए अब जैसे आप बोतल को उल्टा करेंगे और हरी वाली स्ट्रॉप ग्लास में डालेंगे त असल में तो पानी पूरी तरह से ग्लास से जमीन पर जा रहा है बीच में ये ग्लास से उपर टंकी से उपर जा रहा है अगर आप बंद करेंगे तो पानी रुख जाएगा और जैसे आप अपनी उंगली हटाएंगे तो आप पाएंगे कि जैसे ही पानी हरी स्ट्रॉप से नीचे की तरफ जा रहा है और ऐसे लग रहा है कि गुरुत्वा कर्शन के विरुद्ध हमने पंप बना दिया तो मज़ा लीजे इस मज़ेदार फवारे का